पीशन गर्मी में जब तीवी के माध्यम से देश के दूसरे हिस्सों में पहुत रही हैं तब कई लोगों के होश उड़ रहे हैं कि बड़े बड़े महा मिलावटियों को इस चोकिदार के लिए आपका स्नें उनको समझी नहीं रहा है कि दो इस चोकिदार को इतना प्यार क्यों कर रहा है और उपर से पहले चरण की वोटिंग में ओडिसा से जो संकेत आये हैं उससे साफ है कि दिल्ली में फीर एक बार और ओडिसा में ओडिसा में भाजपा सरकार ओडिसा में ओडिसा में साथियों ये समर्थन देश इस लिए दे रहा है क्योंकि सभी एक मजबूत और इमानदार सरकार चाहते हैं बेनों और भाईयों हमारे देश में साधनों और संसाधनों की कमी नहीं रही है कमी रही है जनता के पैसे के सही इस्तमाल की पहले की सरकारों ने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया कि जितने पैसे दिल्ली से भेजे जा रहे हैं उसका लाब आप तक पहुंच रहा है के नहीं पहुंच रहा है कि आप मुझे बताईए कि सो पैसे बेजने पर अगर आप सिरफ पंदरा सोला पैसी का ही काम करेगा होगा तो यहां विकास हो पाएगा है यहां विकास हो पाएगा है सो पैसे मैंसे पचासी पैसे कोई दलाल अपनी तीजोरी में भर लेगा तो क्या यहां सड़के बन पाएगी पूल बन पाएंगे अस्पताल बन पाएंगे स्कूल बन पाएंगे आज हादी के इतने सालों तक यह ब्रस्टा चार चल रहा था लेकिन इसे कोई रोकने वाला नहीं था अम्मोदी की सरकार ने आपके इस चौकिदार की सरकार ने यह व्यवस्ता बनाई है कि सरकार अगर सो पैसे भेजे तो पूरे सो पैसे देश के गरीबों पर खर्च हो सो के सो पैसे भाई और बहनों इन पांच सालों में अगर आप इस चौकिदार के साथ खड़े ना होते तो यह संभव ही नहीं था आपके इसी आशिरवात की वज़र से भाजपा की मजबूत सरकार लोग कल्यान और राष्ट कल्यान से जुड़े बड़े बड़े काम कर पाई है वरना इससे पहले आपने दिल्ली में एक मजबूर सरकार और ब्रश्ट सरकार भी देखी है ये वो सरकार थी जो आपके मिलने वाली चीनी में गोटाला कर जाती थी ये वो सरकार थी जो आपको मिलने वाले राष्ट में गोटाला कर जाती थी ये वो सरकार थी जो किसानों को मिलने वाले यूरिया में गोटाला कर जाती थी ये वो सरकार थी जो जमिन से निकलने वाले खनीजों और कोईले तक्रे में गोटाला कर जाती थी गरीब के लिए बनी हर योजना पर कुछ लोगों की नजर गिद्धों की तरह रहती थी जैसे ही पैसा आया ये लोग आपका पैसा लूटने लग जाते थे क्या आपका ये चौकिदार इसे ऐसे ही देखता रहता क्या मैं तो ठान कर आया था कि इन दलालों से इन ब्रस्टाचारियों का मुकाबला करूँगा साथियों जब इस चौकिदार ने इनके ब्रस्टाचार के कारोबार पर प्रहार किया तो इनको इतना कश्ट हुआ है कभी ये मुझे राष्टे से हटा देने पर तुले हुए है बाई और बहनों ये पहले की ब्रस्ट और कमजोर सरकारों का परणाम है आज जादी के इतने वर्ष बाद भी संपन ओडिसा की जंता गरीब ही गरीब होती चली बाद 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 भी